गुड मॉर्निंग एवरीवन चलिए क्वेश्चन लेते हैं सी सेट का जो कि 2019 में पूछा गया था। आ, इस क्वेश्चन को हमने जो वो पिछले वीडियो में वैसे शुरू कर दिया था लेकिन बीच में कोई टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से जो वो वीडियो जो पूरी नहीं हो पाई थी। तो मैं फिर से जो वो यहाँ पे बता रहा हूँ काफ़ी अच्छा ये क्वेश्चन है। देखिए यहाँ पे लिखा है number one three six is added to five B seven and the sum is obtained sum होता है जब दो नंबरों को प्लस करते हैं जो भी रिज़ल्ट आता है तो उसको सम बोला जाता है। तो ये बोल रहा है कि सम जो वो ए आ रहा है सेवन ए थ्री आ रहा है। Where A and A and B are integer A और बी जो वो दोनों क्या है इंटीजर है। It is given that seven A three is exactly divisible by three तो आपको डिविजिबिलिटी रूल्स पता होने चाहिए थ्री का। The only possible value of B B की जो वो क्या क्या पॉसिबल वैल्यू हो सकती है क्या क्या नहीं ए की पॉसिबल वैल्यू हो सकती है। तो देखिए समझिए इसको क्या बोला है इसने, वो इसने बोला कि one three six one three six जो वो ऐड करना है। चलिए ऊपर मैं दूसरा नंबर लिख लेता हूँ क्योंकि ऐड टू क्योंकि इसमें ऐड करना है फाइव बी सेवन में ऐड करना है, ठीक है। अच्छा मैं इसको यहाँ पर ही ऐसे जूम कर लेता हूँ ऐसे, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने वन थ्री सिक्स जो वो इसमें ऐड कर दिया, किसमें, फाइव बी सेवन में मैंने जब ऐड किया इसको तो ये बोल रहा है कि सम क्या निकला है, सेवन ए थ्री आ रहा है, सेवन ए थ्री आ रहा है, ठीक है। अब देखिए यहाँ से जो वो सेवन प्लस सिक्स जो वो थर्टीन होता है, वन कैरी जो वो वो आगे फॉरवर्ड होगी, थ्री प्लस बी जो वो ए आना चाहिए प्लस वन कैरी, ठीक है। यहाँ पे इस सेकंड में से जो वो एक रिलेशन निकल रहा है, देखिए ध्यान से, एक तो कैरी है तो एक कैरी है तो इसका मतलब है ऊपर लिख रहा हूँ मैं, चलिए यहाँ पे लिख लेता हूँ मैं साइड में, एक कैरी है तो वन तो प्लस करना पड़ेगा, one plus B plus three भी प्लस करना पड़ेगा क्योंकि प्लस ही तो हम कर रहे हैं, इक्वल टू आना चाहिए ए, तो यहाँ से ए इक्वेशन हमारी बनी, ए समीकरण हमारा बना यहाँ से, ठीक है। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो बी प्लस फोर कितना आ रहा है, क्योंकि वन प्लस थ्री कितना हो गया फोर, बी प्लस फोर जो वो ए के इक्वल आना चाहिए, बी प्लस फोर जो वो ए के इक्वल आना चाहिए। अब यहाँ पे आप समझिए बी प्लस फोर ए के इक्वल आ गया, ठीक है, बी और ए की वैल्यू हमने निकालनी है। अब यहाँ पे आगे जो वो समझना पड़ेगा आपको कि फाइव प्लस वन जब करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, फाइव प्लस वन जो वो सिक्स आता है, लेकिन यहाँ पे सेवन है, ध्यान से देखिए, लेकिन यहाँ तो सेवन लिखा है, इसका मतलब है कैरी जो वो फॉरवर्ड हो गई होगी आगे, मतलब कि यहाँ पे बी प्लस फोर जब भी आप करेंगे तो ए की वैल्यू ऐसी आनी चाहिए, ए की वैल्यू जो वो ऐसी हो जो कि कैरी आगे, जिसे कि कैरी आगे फॉरवर्ड हो जाए, मतलब कि दो डिजिट वाला वो नंबर होना चाहिए, टेंस उसमें जो वो वन होना चाहिए, टेंस डिजिट जो वो उसमें वन होना चाहिए। तो इसका मतलब क्या हुआ कि ए की वैल्यू हम लोग जो वो क्या क्या डाल सकते हैं, तो यहाँ से हमें समझना पड़ेगा। लेकिन इसने तो बोला कि एग्जैक्टली डिविजिबल होना चाहिए, एग्जैक्टली डिविजिबल होना चाहिए, ठीक है। तो एग्जैक्टली डिविजिबल तो तभी होगा, बी की वैल्यू इसने पूछी है, एक्चुअल में ए की वैल्यू हमने पहले फाइंड आउट करना पड़ेगी। अब देखिए सेवन और थ्री कितना होता है, डिविजिबिलिटी टेस्ट जो होता है तो वो बोलता है कि seven plus three plus A, अगर इनको प्लस करके जब वो जो भी नंबर आता है वो थ्री से डिविजिबल होना चाहिए, तभी तो एग्जैक्टली डिविजिबल होगा थ्री से। अब देखिए सेवन प्लस थ्री तो टेन होता है तो टेन में अगर मैं टू प्लस करूँ तो ट्वेल्व होता है, ट्वेल्व जो वो थ्री से डिविजिबल है, मतलब कि ए की वैल्यू यहाँ पे टू हो सकती है, ए की वैल्यू जो वो टू हो सकती है, ठीक है, ए की वैल्यू टू हो जाए, ठीक है। आगे इसने लिखा, आगे इसने बोला सॉरी आगे जो वो टेन प्लस टू, टू तो हम डाल सकते हैं यहाँ पे, तभी तो ट्वेल्व बनेगा, थ्री से डिविजिबल होगा, ठीक है। अगर मैं इसमें फाइव डालूँ तो टेन प्लस फाइव जो वो फिफ्टीन हो जाएगा, बाकी कोई नंबर ऐसा और आ, हाँ एक और नंबर है टेन प्लस एट भी एटीन होता है, तो ए की वैल्यू जो मैं एट पुट कर सकता हूँ, फाइव पुट कर सकता हूँ और टू पुट कर सकता हूँ, ठीक है, टू पुट कर पुट कर सकता हूँ। अब यहाँ पे आप समझिए ध्यान से, अगर मैंने ए की वैल्यू जो वो आ, मतलब कि सॉरी ए की वैल्यू जो वो ए सारी पुट की टू फाइव और एट, तभी जो वो हमारे पास एग्जैक्टली डिविजिबल होगा थ्री से। अब ए के तो ऑप्शन मेरे पास मिल गए, ए के ऑप्शन है मेरे पास टू फाइव और टू फाइव और टू फाइव और एट, ठीक है, थ्री ऑप्शन मेरे पास मिल गए, टू फाइव और एट। अब यहाँ पे आप समझिए कि जब मैं यहाँ पे ए ए रखा मैंने टू, मान लो ए रखा मैंने टू, तो टू जो वो यहाँ पे कैसे बनेगा, बी में जब थ्री प्लस करेंगे तभी तो टू बनेगा, मतलब कि ट्वेल्व बनेगा, तो कैरी जो वो आगे फॉरवर्ड होगी। यहाँ पे आपको समझना पड़ेगा अच्छे से। देखिए जब हम प्लस करते हैं, देखिए जैसे मैंने अगर टू यहाँ पे ए की जगह टू लिखा, चलिए बड़े नंबर से शुरू करते हैं, बड़े नंबर से शुरू करते हैं। अगर मैं ए को एट रखता हूँ, ए को एट रखता हूँ, तो इसका मतलब है बी जो वो फोर आना चाहिए, क्योंकि ए जो वो एट तभी आएगा जब बी जो वो फोर प्लस फोर होगा, ठीक है। लेकिन ए ए को मैं एट नहीं रख सकता, क्यों? क्योंकि कैरी आगे जानी चाहिए, कैरी आगे जानी चाहिए। अब समझिए, अगर मैं ए को जो फाइव रखता हूँ, ए को अगर मैंने फाइव रखा तो यहाँ पे फोर प्लस वन मतलब कि बी जो वो वन होना चाहिए, ठीक है। लेकिन ए को मैं फाइव रख ही नहीं सकता हूँ, ए को मैं फाइव रख नहीं सकता हूँ, क्योंकि मुझे कैरी आगे लेकर के जानी है, आगे लेकर के जानी है। अब समझिए अगर मैं ए को जब वो टू रखता हूँ, अब देखिए ए को जब मैं टू रखूंगा, ठीक है, तो फोर में मैं क्या प्लस करूं कि टू बन जाए, ऐसा नंबर पॉसिबल है नहीं। इसका मतलब है यहाँ पे जो वो ट्वेल्व बनाना पड़ेगा, ए की जगह जो वो ट्वेल्व आना पड़ेगा तभी कैरी आगे आ जाएगी। तो ट्वेल्व जब वो बी की वैल्यू में क्या रखूँ कि थ्री में प्लस करूँ कि ट्वेल्व आ जाए, तो एट और थ्री कितना होता है, sorry eight nine ten eleven होता है। सॉरी यहाँ पे थोड़ी सी अच्छा टू है, ठीक है, ट्वेल्व बनाना पड़ेगा मुझे, यस फोर है यहाँ पे, ठीक है। बी प्लस फोर जो वो ए के इक्वल आना चाहिए, मैंने थ्री कर दिया क्योंकि कैरी भी तो बी के पास थी एक, तो बी प्लस फोर जो वो ए था, ठीक है। अब यहाँ पे समझिए, अगर मैं यहाँ पे टू बनाऊँ, ए की जगह टू हो, ए की जगह जो वो यहाँ पे टू हो, तो मतलब कि यहाँ पे ट्वेल्व होना चाहिए। अब मैं बी में बी की वैल्यू जो वो क्या रखूँ कि फोर में प्लस करने पर ट्वेल्व बन जाए, तो एट ही हमारे पास एक पॉसिबल वैल्यू है।
तो बी की वैल्यू कितनी आ गई, एट आ गई। बहुत ही थोड़ा सा इतना इजी भी नहीं बोल सकते इसको, लेकिन अगर आप प्रैक्टिस करोगे तो प्रैक्टिस मेक्स समय परफेक्ट, तो इस क्वेश्चन को आप आसानी से कर सकते हैं। बी की वैल्यू जो वो एट पुट करना पड़ेगी, तो option D is the right. Okay, अगर आपको अच्छा लगा हो तो थैंक यू एंड वीडियो को लाइक भी करिए। Thank you and have a nice day.